नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। हमारी Indian Railways की एक विंग Railway Protection Force ने जनवरी 2022 में operation Nanhe Farishte के तहत पूरे इंडिया में जितने भी रेलवे स्टेशन हैं उनमें 1000 बच्चों को रेस्क्यू किया। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि Railway Protection Force क्या है, फिर हम देखेंगे कि operation Nanhe Farishte क्या है, इनसे रिलेटेड जितने भी gk पॉइंट्स हैं वो हम सारों को कवर करेंगे। और इसके अलावा हम देखेंगे कि Indian Railways के operation Nanhe Farishte के अलावा कौन-कौन से ऑपरेशन हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है ये। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए, rpf यानी Railway Protection Force, ये एक सिक्योरिटी फोर्स है। इसको इस्टेब्लिश किया गया था Railway Protection Force Act 1957 के तहत। इसको इनेक्ट किया गया था इंडियन पार्लियामेंट में। इसका एम क्या है? इसका एम है the better protection and security of railway property and passenger area. जो रेलवे की प्रॉपर्टी है, जितनी रेलवे की प्रॉपर्टी है और जो पैसेंजर एरियाज हैं उनकी बेटर प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी, उनको अच्छे से प्रोटेक्ट करना और वहां पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, ये इसका एक एम है Railway Protection Force का। इसके पास क्या-क्या पावर है? इसके पास पावर है कि ये सर्च कर सकता है, अरेस्ट कर सकता है, इन्वेस्टिगेट कर सकता है और ऑफेंसेस को में प्रोसिक्यूट कर सकता है। किसके under? Railway property unlawful possession act 1966 के अंडर। तो ये इसके पास पावर है, search, arrest, investigate, prosecute offences committed under railway property unlawful possession act 1966। अब हम बात करते हैं operation Nanhe Farishte की। Operation Nanhe Farishte, nanhefarishte का मतलब होता है littleangels. तो ये एक डेडिकेटेड चाइल्ड रेस्क्यू इनिशिएटिव है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इसको सबसे पहले किसके द्वारा शुरू किया गया था। तो Railway Protection Force of South Western Railways, तो सबसे पहले इसको किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? southwesternrailways, और फिर इवेंचुअली इसको पूरे के पूरे इंडिया में रेप्लिकेट किया गया। तो ये southwesternrailways के द्वारा इसका शुरुआत हुआ था, नींव रखी गई थी। अब ये पूरे भारत में इसको रेप्लिकेट किया गया है। और इसमें कि जो बच्चे आपको, जैसे मान लो कई बार चाइल्ड ट्रैफिकिंग होती है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग हुई, बच्चों को रेलवे स्टेशन में छोड़ दिया गया लेबर के लिए या किसी भी कारण से, या फिर कई बार क्या है कि कई माँ बाप ही हैं जो अपने माँ बच्चों को छोड़ा, छोड़ देते हैं, खासकर बेटियों को ऐसा बड़ा बार देखा जाता है। तो ऐसे जो बच्चे हैं इनको रेस्क्यू करने का काम ये operation Nanhe Farishte के तहत Railway Protection Force करता है। तो ये डेडिकेटेड चाइल्ड रेस्क्यू इनिशिएटिव है। nanhefarishte माने littleangels, मैंने आपको बताया। इस ये जो इनिशिएटिव है इसको सबसे पहले southwesternrailways में, जो rpf का जो southwesternrailways में चीफ सिक्योरिटी कमिश्नर थे डीबी कसार, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इनके द्वारा इसको शुरू किया गया था। तो operation Nanhe Farishte इनिशिएटिव जो है उसको सबसे पहले शुरुआत की गई थी डीबी कसार, जो कि चीफ सिक्योरिटी कमिश्नर हैं।
rpf एसडब्ल्यूआर यानी कि southwesternrailway में। वहां पे जो Railway Protection Force है उसके chief security commissioner DB Kasar, इनके द्वारा ये शुरू किया गया था। ये डेडिकेटेड है टीम ऑफ रेस्क्यूअर्स, एक पूरी टीम है इनकी जो रेस्क्यू करेगी और जो आइडेंटिफाई करेगी और प्रिवेंट करेगी inflow of children who are illegally brought to city, mainly to work as child labourers. अब कई बार क्या होता है ना, छोटे-छोटे बच्चों को की ट्रैफिकिंग की जाती है ताकि उनसे लेबर का काम करवाया जाए। तो इस प्रकार के बच्चे हैं जो नन्हे मासूम बच्चे हैं जिनकी उम्र जो है वो पढ़ने लिखने की है, उनको लेबर की तरह यूज करने के लिए उनकी ट्रैफिकिंग की जाती है। तो ऐसा कोई भी बच्चा अगर इनको रेलवे स्टेशन में मिलेगा उसको आइडेंटिफाई करना और उसे प्रिवेंट करना कि हम इन, इनको इलीगल ट्रेड में ना जाने दें। या फिर हो सकता है कि कई बार क्या होता है इनकी, अ, किडनियाँ या आंखें बेच, अ, निकाल के बेच दी जाती हैं या कुछ भी अलग-अलग प्रकार के। तो हम इन बच्चों को आइडेंटिफाई करें और इनको अपने परिवार वालों के साथ मिलाएं, इनको रेस्क्यू करें, इनको उस काले धंधे में, लेबर में या किसी भी चीज़ में जाने ना दें। ये एक मेन काम है और इसकी शुरुआत southwesternrailway ने करी थी। ये इंपॉर्टेंट है और डीबी केसारी, इसको भी याद रखिएगा। अभी अगर हम 2022 की बात करें, जनवरी 2022 की, तो 1045 बच्चों को जो कि अकेले या अबैंडन्ड पाए गए रेलवे स्टेशन में, उनको रेस्क्यू किया गया है हमारी Railway Protection Force के द्वारा। तो सल्यूट है इन लोगों को, इन जवानों को जो अपना ग्राउंड जीरो पे बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं। जो 1045 बच्चों को रेस्क्यू किया गया है उसमें से 701 ब-, लड़के हैं, 344 लड़कियां हैं। rpf Railway Protection Force की माने तो बहुत से चिल्ड्रन जो है, बच्चे जो है, उनको किडनैप किया जाता है रेलवे स्टेशन से हर साल में, और उसके बाद उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है, उनकी ट्रैफिकिंग की जाती है। तो इनका काम है कि ये इसको बचाते हैं। Operation Nanhe Farishte के अलावा अगर हम बात करें कि Indian Railways कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस करती है, तो उसमें से एक है Operation Mahila Suraksha। अब महिला सुरक्षा यानी महिलाओं की सुरक्षा, तो इसमें महिलाओं को सुरक्षा प्रोवाइड की जाएगी Operation Mahila Suraksha के तहत। इस इनिशिएटिव में गारंटी दी जाती है कि हम म-, जो फीमेल ट्रैवलर्स हैं, जो ट्रेन्स में जो महिलाएं जो ट्रैवल कर रही हैं, उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी ताकि कोई छेड़छाड़ उनके साथ ना हो, किसी प्रकार का कोई, अ, you know कुछ भी ऐसा कोई, अ, गलत काम उनके साथ ना हो, उनको, अ, वुमेन ट्रैफिकिंग ना हो या रेप या एक्सप्लॉयटेशन, ईव टीजिंग, ऐसा कुछ उनके साथ ना हो, तो फिर उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है Operation Mahila Suraksha के तहत। Then आता है merisahelisquads। अब मेरी सहेली तो एक महिला, अगेन ये आपको आप नाम से समझ सकते हैं कि ये अगेन एक महिलाओं के लिए इनिशिएटिव है, मेरी सहेली स्क्वाड। तो rpf ने मेरी सहेली स्क्वाड को जो की रेलवे स्टेशन है, जो इंपॉर्टेंट कुछ रेलवे स्टेशन है, वहां पे अभी तक डिप्लॉय किया है जनवरी 2022 में। हो सकता है कि ये बाकी स्टे जो बाकी रेलवे स्टेशन है वहां पर भी इसको इवेंचुअली, अ, शुरू किया जाए। अभी तक ये कुछ जो की रेलवे स्टेशन है वहीं पर इसकी शुरुआत हुई है। इसका जो गोल है इस मेरी सहेली स्क्वाड को रखने का रेलवे स्टेशन में, उसका ये है कि हम जो वुमेन पैसेंजर्स है, अगेन पहले भी जो वुमेन ट्रैवलर्स है उन्हीं के लिए था इनिशिएटिव, ये भी वुमेन पैसेंजर जो है उनको एक सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सके, खासकर वो लड़कियां या वो महिलाएं जो अकेली हैं, अलोन ट्रैवल करती हैं, अकेली ट्रैवल करती हैं। और ये जो ऑपरेशन है इसमें 13,000 से ज़्यादा अभी तक के जो ट्रेन्स हैं उनको कवर किया गया है merisahelisquads के तहत। अब आता है operation Matrishakti. मातृशक्ति, मातृ यानी माता, माता मदर, तो मदर कौन बनेंगी? प्रेग्नेंट महिला बनेंगी। तो इन केस मतलब कि आप देखो बहुत से इनिशिएटिव जो होते हैं उनका ना आपको आप उनके जो नाम है उसी से आप उसको याद कर सकते हैं। तो मातृशक्ति, मातृ माता, माता मदर, तो ये जो प्रेग्नेंट महिला के लिए होगा। तो operation Matrishakti जो है इसमें जो लेडी rpf पर्सनल्स हैं ये बड़ा हेल्प करती हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, हेल्प करती हैं जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं जो अपनी लेबर में है, यानी जो प्रेग्नेंट हैं, जो को मदद करना, उनको असिस्ट करना, उनकी हेल्प करना जब वो राइड कर रही हैं ट्रेन में। अब ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके लिए, याद रखें, आपको ये सवाल पूछा जा सकता है कि rpf जो है Railway Protection Force, उसमें जितने पर्सनल्स हैं उनमें 9% महिलाएं हैं, यानी जितने भी टोटल हैं उसमें से जो 9% है वो क्या है, फीमेल्स हैं, महिलाएं हैं rpf. और अगर हम जनवरी की बात करें तो 7 प्रेग्नेंट जो वुमेन पैसेंजर्स हैं उनको असिस्टेंस, मदद प्रोवाइड की गई है उनके, और जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा उनके चिल्ड्रन की बर्थ के लिए भी rpf के द्वारा। तो अगेन ये बहुत ही कमेंडेबल जॉब हमारी Indian Railway की Railway Protection Force कर रही है। इसके अलावा Mission Jeewan Raksha, अब जीवन की रक्षा, यात्रियों के जीवन की रक्षा करना, तो मतलब कि ये अगेन पैसेंजर्स के लिए है जहाँ पे हम उनकी ज़िंदगी को, जीवन की रक्षा करते हैं, उनको सेव किया जाता है। तो अगर हम जनवरी, अगेन जनवरी 2022 की बात करें तो 42 पर्सन्स को जो है वो सेव किया गया है rpf के द्वारा, Railway Protection Force के द्वारा, जिसमें से 42 में से 20 जो हैं वो मेल्स हैं और जो 22 हैं वो लेडीज़ हैं। तो Mission Jeewan Raksha भी हमारा rpf के द्वारा एक ऑपरेशन है, एक मिशन है जो चलाया जा रहा है। उसके बाद आता है operation Yatri Suraksha. अब यात्री की सुरक्षा की जाए तो इसमें जो rpf है, Railway Protection Force, ये स्टेट पुलिस जो जिस भी, जिस भी स्टेट में उस, उस वहाँ की उस स्टेट की जो rpf है वो वहाँ की स्टेट पुलिस को मदद करती है, सपोर्ट करती है जो पैसेंजर क्राइम है उनके साथ फाइट करने के लिए। तो 300 से ज़्यादा क्रिमिनल जो है उनको इसी पीरियड में, यानी कि 2022 में अभी तक में जनवरी में अरेस्ट किया गया है, जिसमें से 254 जो है वो पैसेंजर्स रिलेटेड ऑफेंसेस में क्रिमिनल पाए गए। तो 300 क्रिमिनल्स को इस बार पकड़ा गया अभी तक 2022 जनवरी में, जिसमें से 254 जो है वो उन्होंने कोई ऐसा क्राइम किया था जो पैसेंजर्स जो ट्रेन में सफ़र कर रहे थे उनसे रिलेटेड था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस और मिशन थे जो हमारी rpf लॉन्च करती है, और operation Nanhe Farishte और rpf के बारे में भी हमने डिस्कस किया। तो I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, और ऐसे ही gk वीडियोस के लिए अभी हमारा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching.